हेलो गाइस, अपने इस वीडियो में जानेंगे atracurium injection के बारे में। इंजेक्शन क्या होता है, इसके यूजेस क्या होते हैं, इसको किस तरह से पेशेंट में दिया जाता है, इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसको लेने से पहले क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए, तो यही सब जानेंगे अपने इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले जान लेते हैं atracurium injection क्या होता है। atracurium injection फॉर्म में आता है, ये टेबलेट या फिर सिरप फॉर्म में नहीं आता है। इस इंजेक्शन का इस्तेमाल एक एक्सपर्ट डॉक्टर के द्वारा किया जाता है और ये डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाला इंजेक्शन है। ये बिना डॉक्टर के पर्चे के आपको इंजेक्शन नहीं मिलने वाला है। ये और भी कई ब्रांड नेम से आता है, जैसे कि एट्रासिल, एट्राप्योर, atracurium, ये कुछ इसके पॉपुलर ब्रांड नेम होते हैं, या फिर इसके अलावा भी कई ब्रांड नेम से आपको मेडिकल स्टोर्स पे मिल जाएगा। ये इंजेक्शन न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर वर्क करता है, यानी कि जो हमारी मांसपेशियां होती हैं, स्केलेटल मसल्स होती हैं, उनको रिलैक्स कर देता है। इसका इस्तेमाल मांसपेशियों को रिलैक्स करने के लिए किया जाता है। जब किसी पेशेंट पे कोई प्रोसीजर करना होता है, जैसे कि अगर एनेस्थीसिया देना है पेशेंट को, तब उसकी मसल्स को रिलैक्स करना होता है, उसके बाद एनेस्थीसिया दिया जाता है, जैसे कि जनरल एनेस्थीसिया होता है, या फिर कोई सर्जिकल प्रोसीजर करना होता है तो इस कंडीशन में भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। जो कॉन्ट्रैक्शन होता है मसल्स में, जो मांसपेशियां कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, उनको रिलैक्स करने के लिए इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। जब कोई पेशेंट जैसे आई सी यू में होता है या फिर उसकी क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है, तब उसको आर्टिफिशियल सांस देने की ज़रूरत पड़ती है, रिस्पायरेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो इस कंडीशन में मसल्स को रिलैक्स करने के लिए इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। जनरल एनेस्थीसिया देने के दौरान मसल रिलैक्सेंट के रूप में भी इस इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसको किस तरह से दिया जाता है। स्टार्टिंग में इस इंजेक्शन को तीन सौ से लेकर छह सौ M C जी पर के जी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग दिया जाता है। इसके बाद सौ से लेकर दो सौ एम सी जी पर के जी के बॉडी वेट के अकॉर्डिंग दिया जाता है। इस इंजेक्शन का इस्तेमाल एक एक्सपर्ट डॉक्टर की देखरेख में ही किया जाता है। तो जान लेते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में, किन पेशेंट्स में इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर कोई पेशेंट हाइपर सेंसिटिव है या फिर किसी तरह की ड्रग एलर्जी है तो ऐसे पेशेंट्स में इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर किसी पेशेंट को हाइपोटेंशन की कंडीशन यानी कि उसका ज़्यादा बी पी लो है तो इस कंडीशन में इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर देते हैं तो उसका और भी ज़्यादा बी पी लो हो सकता है। इस इंजेक्शन का इस्तेमाल डिलीवरी के पहले नहीं करना चाहिए, यानी कि जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं और उनकी डिलीवरी का समय आ गया है तो ऐसी महिलाओं को इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसी महिलाओं को इस इंजेक्शन को देते हैं तो उनकी जो मसल्स होती हैं वो रिलैक्स हो जाएंगी, जो कॉन्ट्रैक्शन होता है यूट्रस में वो नहीं हो पाएगा, जिससे कि डिलीवरी होने में काफ़ी परेशानी होगी। अगर किसी पेशेंट को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, यानी कि उसको सांस लेने में परेशानी होती है, या फिर उसका ऑक्सीजन लेवल कम है, तो ऐसे पेशेंट्स में भी इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं किया जाता है। तो जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। इस इंजेक्शन को लेने से क्या क्या साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। इस इंजेक्शन को लेने से हाइपोटेंशन की कंडीशन हो सकती है, यानी कि बी पी डाउन हो सकता है, या फिर इसके अलावा हाइपर सेंसिटिविटी पेशेंट में हो सकती है। कभी कभी पेशेंट में बेचैनी, घबराहट देखी जाती है और इसके साथ ही कभी कभी सांस लेने में भी परेशानी होने लगती है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं या फिर इसके अलावा भी कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा atracurium injection क्या होता है, इसका यूज़ क्या होता है, किन लोगों में इसका इस्तेमाल करना चाहिए और कौन से पेशेंट्स में इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पे मुझे follow कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।